Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ मिलन प्रजापति जी का एक्सपीरियंस शेयर करूंगी, जिनसे मेरी लगभग एक साल पहले बात हुई थी और अब रिसेंटली उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, वो आपसे शेयर कर रही हूँ। उनको सेम प्रॉब्लम थी कमर दर्द की, वो बहुत जगह भटक चुके थे और उसके बाद उन्होंने मुझसे बात की थी, जहाँ पे उन्होंने मुझे बताया कि उनको क्या-क्या प्रॉब्लम है और क्या-क्या उनको करना चाहिए। वो मैंने जो मैं हमेशा बताती हूँ आप लोगों को, वो प्रिकॉशंस वो सब मैंने उनको बता दिए थे। उन्होंने medicine कंटिन्यू की है, unani medicine ही ली है उन्होंने। और मुझे बेहद खुशी हो रही है कि जब कोई बंदा डिसअपॉइंट हो जाता है ना अपनी लाइफ से, उसे लगता है कि कुछ पॉसिबल है ही नहीं, है ना, और इस इसका अब कुछ नहीं हो सकता, मेरे साथ मेरी ज़िंदगी अब ऐसे ही चलने वाली है। और जब उनकी लाइफ में कुछ चेंजेस आते हैं तो फिर वो जाहिर सी बात है कि वो खुशी बहुत अहमियत रखती है उनके लिए, उनकी परिवार के लिए। और मैं भी बेहद खुश हूँ कि मिलन जी को अब इतना रिलीफ है, जबकि वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट थे जिस वक्त उन्होंने मुझसे बात की थी। तो चलिए उनका एक्सपीरियंस शेयर करूंगी, साथ ही लूंगी आप लोगों के सवाल जो कमर दर्द या सर्वाइकल या sciatica से रिलेटेड आप लोगों ने पूछे हैं। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगे तो like share and subscribe please, उन तक वीडियो जरूर पहुंचाएं जिनको ये प्रॉब्लम है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हरियाणा से हैं और इन्होंने बताया था, अभी जो इन्होंने मैसेज किया है वो आपके साथ पढ़ रही हूँ मैं। बहुत बहुत धन्यवाद मैम, मैं ये आपकी बताई हुई medicine लगभग एक साल से खा रहा हूँ, मुझे लगभग 80% पहले से आराम है, अब मैं अपने सारे काम कर लेता हूँ। बहुत अच्छी बात है कि वो अब अपना काम भी कर पा रहे हैं जो कि पहले नहीं पॉसिबल हो रहा था। और वो लिखते हैं कि मेरी medicine अब ख़त्म हो गई है और मैं रुड़की जाने वाला हूँ medicine लाने के लिए। फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए, जिनको भी मतलब उन्होंने medicine रुड़की से ली थी, और मैं बताती हूँ कि आपको पंसारी की शॉप पे पता करो, आपके जहाँ भी मिल जाए वहाँ से आप ले सकते हो, या फिर किसी से consult करके आप लेना चाहो तो आप unani medicine ज़रूर ट्राई करें। जो भी इस दिक्कत, इस परेशानी में है, एक बार तो ज़रूर करके देखें, एक महीने में ही आपको पता चल जाएगा। लेकिन medicine के साथ प्रिकॉशंस बहुत ज़रूरी हैं जो कि आपको लॉन्ग लाइफ ठीक रखेंगे और इससे बाहर भी निकालेंगे। इमीडिएट तो आप बाहर नहीं निकलते हो, टाइम लगता है, लेकिन उतना सब्र चाहिए, हौसला चाहिए। और जिन लोगों को लगता है कि भाई हमको कपकपाहट हो रही है या झंझनाहट है, सुनपन है किसी को दर्द के अलावा, तो उनके लिए भी मैं यही कहूँगी कि ज़रूर ये चीज़ें ट्राई करके देखें जो मैंने बताई हैं। आप लोगों को भी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह रिलीफ आना चाहिए। मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई भी बहुत बहुत सारे लोगों से मैं बात करती हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड होते हैं। किसी किसी को मतलब आठ आठ दस दस साल हो गए हैं, किसी को बहुत और लंबे टाइम से भी है तकलीफ। तो वो जो सब्र है ना, ज़रूरी नहीं है मेरे से बात करके ही आएगा। लोग करते हैं, कोशिश करते हैं कि आ, मतलब जैसे रिलीफ आया, फिर आया, थोड़ा बीच में गया, डामाडोल हुआ, फिर आया, फिर धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो वो पूछते रहते हैं, पूछना चाहते हैं कि मैम क्या ये ठीक हो रहा है, क्या ये ठीक हो रहा है। तो थोड़ा सा सब्र तो रखना पड़ेगा, ये एकदम से नहीं हील होगा, क्योंकि वो जगह ऐसी है जिसे L four L five कहते हैं ना डिस्क, वो सबसे ख़तरनाक जगह है जहाँ पे हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं उसका, और हम उसी के ऊपर खड़े हो रखे हैं। हमारा जो अपर बॉडी का वज़न है वो उस पर पड़ रहा है और हम सबसे ज़्यादा बैंड भी उसी जगह से होते हैं, आगे की तरफ झुकते हैं। तो इसलिए उस जख्म को हील होने के लिए टाइम दो, और जब वो हील होने लगे तो उसका ध्यान एक छोटे बच्चे की तरह रखो, क्योंकि वो वही आपकी बॉडी को आ, हर चीज़ करने के लायक बना रहा है, है ना। तो पहले उसे ठीक कर लो और वो ज़रूर ठीक होगी, बस हौसला रखना है, ठीक है जी। और मिलन जी को भी मैं ये कहूँगी कि आपने इतनी हिम्मत दिखाई है और आपने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया, उसके लिए भी शुक्रिया। अब आप अपना ध्यान रखिए, आगे के लिए भी थोड़ा सा अवेयर रहिए। आप जितना ठीक हो गए हैं बहुत अच्छी बात है, बस अपने अप, अपने जो प्रिकॉशंस हैं उनको अभी मत छोड़िएगा, उनको कंटिन्यू रखिएगा, क्योंकि लास्ट का जो वक्त है, जो थोड़ी सी भी जो ट्वेंटी परसेंट बचा है उसको रिकवर करने के लिए आपको इससे भी ज़्यादा वक्त लग सकता है, तो इसलिए प्रिकॉशंस का ध्यान ज़रूर रखिएगा। ये सवाल लोग मुझसे बहुत बार पूछते हैं और ये मैंने पहली वीडियो में भी बताया है शायद, और उसके बाद भी मैं बताती हूँ, फिर से बता देती हूँ। मोहसिन पटेल जी कि आपने पूछा है कि दवाई, आपने दवाई खाना कब छोड़ दिया था रिकवर होने के बाद और कितने दिन खाई। तो देखिए, रिकवर होने के बाद लगभग मुझे अब पाँच साल होने वाले हैं, मैंने medicine छोड़ रखी है। मुझे medicine की अल्हम्दुलिल्लाह कोई ज़रूरत नहीं है, massage सिकाई की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ऊपर वाले का शुक्र है। मैंने ये छोड़ दी थी जब मैं पहले पहले वन ईयर मैंने कंप्लीट ली थी दोनों टाइम, और उस टाइम पे मुझे सेवेंटी एट्टी परसेंट रिकवरी हो गई थी, रिलीफ आ गया था। तो फिर Hakeem साहब जो थे उन्होंने मुझे कहा कि अब जब दर्द आपको कम है तो आप इसे हाफ कर दें, यानी कि मैं medicine एक दिन लेती थी और एक दिन छोड़ देती थी। तो वो एक तरीके से आप या तो एक दिन में एक बार लो या फिर आप एक दिन दोनों रोज़ ले लो और अगले दिन स्किप कर दो, तो इस तरीके से भी हो जाता है, है ना।
तो मैंने ऐसे किया है और वो सिर्फ टोटल मतलब जो हाफ medicine है वो मैंने दो साल के करीब और ली है और उसमें से भी कभी कंटिन्यू रखी लास्ट में और कभी नहीं रखी, ऐसे करके ली। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है मेरे टाइम पे आप मत अपना सर खपाइएगा, क्योंकि मेरी कंडीशन थी भी बहुत ख़राब। उस उस चीज़ को वही लोग समझ सकते हैं जो मेरी जैसी कंडीशन में पड़े हुए हैं बिस्तर पे, ठीक है। तो सबके लिए ऐसा नहीं है और आप लोग दूसरों के एक्सपीरियंस देखते ही हो कि जो बहुत बहुत सीरियस होते हैं उनके लिए प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे मैं मिलन जी को कहूँगी कि वो अपनी जो कंडीशन थी जिस वक्त उन्होंने बात की थी, क्योंकि मुझे अभी प्रॉपर याद भी नहीं है, बस इतना पता है कि आप बहुत परेशान थे, तो आप अपनी एक्सपीरियंस ज़रूर आप लिख के छोड़ के जाइएगा मेरी वीडियो के नीचे, ताकि दूसरों को पता चले कि आप किस कंडीशन से ठीक हुए हो। ये माया जी का मैसेज है जिन्होंने कहा है, दीदी मेरे भी कमर में स्लिप डिस्क है, क्या करूं, बहुत परेशान हूँ। तो बाकी जो अभी नए लोग जुड़े हैं जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं फिर से एक्सप्लेन करती हूँ कि सबसे पहले तो आगे झुकना, चेयर से नीचे बैठना कुर्सी से, और वजन उठाना चाहे वो एक किलो भी हो, तीनों एकदम बंद कर दें। सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना बिल्कुल बंद करें, और जो हम पालथी मार के बैठ जाते हैं ना वो बंद करें। जब भी बैठे टेक लगा के बैठें और सिर्फ कुर्सी पे बैठें। पैरों को लंबा करके किसी दूसरी चीज पे टिका लें लटकाने के बजाय, ठीक है। तीसरा, आपने बिस्तर जो आपका है वो रुई का गद्दा होना चाहिए। अभी रिसेंट ही मेरी एक सिस्टर से बात हुई तो उनका कहना यह था कि अच्छा जो गद्दा बेड पे पड़ा है उसके ऊपर रुई का गद्दा डाल लें, बिल्कुल नहीं। आपने गद्दों को हटाना है, प्लेन सरफेस के ऊपर रुई का गद्दा डालिए और उस पे लेटिए। और सीधा जब लेटोगे तो तकिया मत लगाइए, क्योंकि मोस्टली पेशेंट को जिनको लंबर में दिक्कत है बाद में सर्वाइकल के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। तो तकिया मत लगाइए जब सीधा लेटते हैं, लेकिन जब करवट लेते हैं तो आप तकिया जरूर लगाइए, आपके शोल्डर में पेन नहीं आएगा उससे। पर ज़्यादा मोटा नहीं लगाना है, ना ही ज़्यादा पतला, मतलब ऐसा लगाइए कि आपकी गर्दन का जो लेवल है, जो रीढ़ की हड्डी है, वो बराबर रहे, ठीक है, शरीर के साथ। तीसरा, आपने नहाते हुए एक फीट का स्टूल लेना है, उसी में बैठ के नहाइए, ना उससे छोटा हो ना बड़ा हो। वजन आपको उठाना नहीं है, तो इस तरीके से मैनेज करिए कि बकेट वहीं रखे रखें आप, आपको उठाना ना पड़े। दूसरा, आपने सिर को जैसे आगे करके झुकाते थे ना, आपको वैसे नहीं धोना है। सीधा बैठिए और सीधा बैठे बैठे ही बालों को पीछे की तरफ वॉश करिए। गर्दन को पीछे झुकाने की जरूरत नहीं है, अगर आप समझ रहे हैं तो, वरना आप पीछे की तरफ हल्का सा बेंड करके झुका के सिर धो सकते हैं। कान में किसी को पानी नहीं जाएगा अगर किसी को प्रॉब्लम आ रही है तो, तो आप सीधा बैठ के धोइए, उससे प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर आपने खाने में भी कुछ चीज़ों का परहेज रखना है, जैसे चावल, आलू, खट्टी चीज़ें, ठंडी चीज़ें, फ्रिज के फल, फ्रिज की चीज़ें, खट्टे फल बिल्कुल बंद हैं। इसमें अलग अलग मत पूछिएगा कि नींबू खा सकते हैं क्या, संतरा खा सकते हैं। जिस भी चीज़ में खटाई है इस वक्त, खट्टा जो है वो एसिड होता है, तो अम्ल है वो नहीं लेना है आपको, है ना, इस वक्त। तो वो सब चीज़ें अभी के लिए बंद करें।
दही दही खट्टी से चीज़ों से बनी हुई जैसे रायता वगैरह होता है वो बिल्कुल बंद रहेगा, कुछ नहीं खाना है खटाई में, ठीक है। और लाल मिर्च जहर है, वो बिल्कुल बंद कर दीजिए। आपको लाल मिर्च यूज़ ही नहीं करनी है, लानी ही नहीं अपने घर पे अभी के लिए, ठीक है। तो वो बिल्कुल बंद करिए। आप हरी मिर्च डालिए सब्जी में, वो भी एक या दो हरी मिर्च चीर के डाल दीजिए, उसे खाने की भी ज़रूरत नहीं है, निकाल दो साइड में, टेस्ट भी आ जाएगा और आपको मिर्च का जो खतरनाक जो चीज़ है वो अंदर जाएगी, वो नहीं जाएगी, वो ध्यान रखिए। नमक जो है, जो सेंधा नमक होता है, बेस्ट है, सेंधा नमक लीजिए, आपको कब्ज एसिडिटी की प्रॉब्लम में वो सॉल्यूशन के तौर पे आपको हेल्प करेगा। तो सेंधा नमक का यूज़ करिए और खुद से घर में मंगवा लीजिए, उसे धो के उसे सुखा के उसके बाद उसे पिसवा लीजिए और वो वाला यूज़ करिए, पिसा पिसाया ना लें, मैं तो यही कहूँगी आपको। तो ये ये कुछ चीज़ें हैं जो प्रिकॉशंस हैं। माया जी, आई होप आप समझ गई होंगी। ये आपने करना है प्रिकॉशंस, ठीक है। इसके साथ में आप अगर न्यूरोसर्जन को अभी तक नहीं दिखाया उनको दिखा लें, medicine कंटिन्यू करें। अगर न्यूरो को दिखा चुके हैं और एलोपैथिक आप नहीं लेना चाहते तो आयुर्वेदिक, यूनानी और होम्योपैथिक दूसरी medicine जो ऑप्शंस हैं वो ज़रूर आप ट्राई करें। medicine ज़रूर लेनी है इसके साथ, ठीक है। एक तेल बनाना है, तिल का तेल और कश्मीरी लहसुन। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में हमेशा वीडियोस के देती हूँ, प्लीज़ उनको देखें। उस ऑयल को बनाएं, massage का तरीका बता देती हूँ। नीचे टेल बोन से सिर की दिशा में massage करनी है, लेकिन हाथ को वापस नहीं लाना है, ऊपर की तरफ ले जाओ हटा लो, ऊपर की तरफ ले जाओ हटा लो। ये इस तरीके से massage, 10 से 15 मिनट massage और उसके बाद सिकाई करनी है 20-25 मिनट। बस यही चीज़ें जो मैंने की थी और मैं जो सबको बताती हूँ वो कर सकते हैं। अगर किसी को कुछ और ना समझ आए और वो उनको लग रहा है कि कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तब आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करिए, वहाँ पे मैं बात करती हूँ। अगर मुझे लगता है कि पेशेंट्स को ज़रूरी है बात करना तो वहाँ मैं बात करूँगी आपसे। बाकी आप चीज़ें ट्राई करके देखेंगे तो आपको 10-15 दिन में आपको रिलीफ महसूस होता है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं, या आप किसी से सजेस्ट करके आप अपना ट्रीटमेंट चालू रखिए। इस तरीके से आप कर प्रिकॉशंस वही रखने हैं, medicine कोई भी लें आप, है ना, तो उस चीज़ का ध्यान रखिए। और massage और सिकाई आपको बेस्ट पे जो जो घर पे बेस्ट फिजियोथेरेपी होती है वो आपको वहाँ मिल रही है, तो वो भी करके देखें और उसके बाद मुझे बताइएगा कि अब आप कैसी हैं, ठीक है। ये नेक्स्ट जो मैसेज है रॉक रॉक्स बॉय आईडी से, इन्होंने पूछा है कि मेरा स्पाइन का ऑपरेशन हुआ है तीन दिन पहले, अब क्या नहीं करना चाहिए, इस पे वीडियो बना दो प्लीज़। तो देखिए, मैं इस चीज़ का एक्सपीरियंस मुझे नहीं है कि ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन के बाद मैंने क्या किया, लेकिन मैं लोगों के एक्सपीरियंस शेयर कर ही रही हूँ। और मैं आपको यही कहूँगी कि पहले तो आप जिनसे आपने ऑपरेट कराया है उनसे पूछिए कि मुझे प्रिकॉशंस क्या क्या रखने हैं। अगर वो नहीं बता रहे हैं तब भी अगर वो आपको ये कह देते हैं कि आप सब कुछ करो सब कुछ करो, तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ ठहर जाइए, दूसरों के एक्सपीरियंस भी देख लीजिए।
कई लोग ऐसे हैं जिनको आ, मतलब कुछ आराम रहा लेकिन किसी झटके की वजह से उनको फिर से तकलीफ हुई है। तो कम से कम जब तक बिल्कुल सब कुछ ठीक ना हो जाए प्रिकॉशंस का ध्यान रखिए। जो मैंने अभी अभी बताए हैं उनमें से झुकने, वज़न उठाने और नीचे बैठने का प्रिकॉशंस अभी ज़रूर रखें। मैं तो यही सलाह दूंगी, बाकी मुझे इस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं है। अगर कोई बंदा ऐसा है जिसने ऑपरेट कराया है और वो बिल्कुल ठीक है, फर्स्ट क्लास है, तो वो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिए इनके लिए, ताकि इनको हेल्प हो और इनके साथ कोई भी मिस हैपनिंग ना हो। तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा। बाकी आपको जो चीज़ें मैंने बताई हैं प्रिकॉशंस में, जो फिजिकल परहेज है उनका आप ख्याल रखिएगा। टू व्हीलर आपने चलानी नहीं है, अभी मत चलाइए जब तक आपको लगता नहीं है छः महीने साल भर, तब तक आप मत चलाइए, वरना तो कोई झटका लगने से ये प्रॉब्लम फिर से ना हो जाए, इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। ठीक है जी। अ, अगला सवाल पलक जी का है, जिन्होंने पूछा है कि दीदी मेरे को खड़े होने में अब बहुत ज़्यादा दर्द होता है, दो महीने से पैर की एक पिंडली में तेज़ दर्द होता है और लेटने के बाद में कुछ आराम मिलता है, प्लीज़ बताएं कुछ दीदी। तो देखिए पलक जी, मैं तो बता चुकी हूँ, इससे पहले मैंने सब कुछ बताया है कि मैंने क्या किया है। और जहाँ तक एड़ी में दर्द हो या पिंडली में दर्द हो, ये sciatica के लक्षण हैं, जो कि ऊपर नस दबती है तो उसकी वजह से ब्लड का फ्लो कम होता है तो दर्द आता है। और ये आपके साथ अगर हो रहा है तो आपको सतर्क होना चाहिए, आपको एहतियात रखनी होगी। झुकना, नीचे बैठना, वजन उठाना तो बिल्कुल बंद करना ही है। साथ में सीढ़ी वगैरह अवॉइड करिए, टू व्हीलर का बिल्कुल यूज़ बंद करिए। जिस चीज़ से आपको झटका लग सके उन चीज़ों को, उन कामों को बंद करिए। लगातार खड़े होना, लगातार बैठना ध्यान रखिए, उसमें आपको हेर फेर बदल मतलब करना पड़ेगा, आपको एक ही पोजीशन में नहीं रहना है। ज़्यादा लोड मत लीजिए, आपको ट्रीटमेंट अपना अच्छे से करना चाहिए। आपने अगर न्यूरोसर्जन को नहीं दिखाया है तो प्लीज़ दिखा लें। प्रिकॉशन जो मैंने बताए हैं उनको एज इट इज़ फॉलो करें। मसाज और सिकाई भी स्टार्ट कर दें घर पे ही, ठीक है। तो आप ये चीज़ें करके देखें, आपको रिलीफ आएगा। खासकर एक चीज़ का ध्यान रखें, लोग क्या सोचते हैं कि हमको पैर में दर्द है, हमको कमर में दर्द है, लेकिन वो ये नहीं जानते कि एड़ियों से भी पेन आ सकता है। तो एड़ियाँ इतनी भयानक दर्द करती है ना, आप खड़े होने लायक नहीं रहते हो, ऐसा लगता है हड्डी फाड़ के बाहर आ जाएगी पैर की। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आपने क्या करना है, बड़ी सॉफ्ट सी चप्पल आती हैं, ठीक है, तो वो चप्पलें आपने पहननी है जब भी आप खड़े होते हो बेड से, ठीक है। डबल सपोर्ट की बेल्ट जरूर पहने, आपको उससे सपोर्ट मिलेगा। जिनको रह गया है, जो चीज़ें मैं छोड़ देती हूँ, भूल जाती हूँ, वो फिर याद आता है, बताती हूँ। तो डबल सपोर्ट की बेल्ट आपको सपोर्ट देने के लिए है, प्लीज़ उसका इस्तेमाल ज़रूर करें जो बहुत ज़्यादा तकलीफ में है इस वक्त। जो चप्पल की मैं बात कर रही हूँ वो किसी भी जो चप्पलों की शॉप होती है उनसे कहिए जी हमें एड़ियों में दर्द आता है, हमें सॉफ्ट वाली चप्पल चाहिए, जो डॉक्टर चप्पल के नाम से भी मिलती हैं, आप उनको लीजिए और उनको ही पहनिए। आपको घर में, किचन में, जब जहाँ पे भी ज़रूरत है उनको पहन के रखिए, वरना एड़ियों में दर्द आएगा और एड़ियों से फिर वो वो खड़े होने लायक नहीं रहता है बंदा, काम क्या करेगा, है ना।
और वो ऊपर की तरफ प्रेशर भी देती हैं। हड्डियाँ अगर नीचे ज़मीन पर टच हो रही हैं तो सोचिए ऊपर की तरफ जो disc है उसमें भी प्रॉब्लम आपको महसूस होगी, वो बढ़ती हुई महसूस होगी, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखिए, प्रिकॉशंस का ध्यान रखिए। प्रमोद पटेल जी ने कहा है कि मेरा L four L five disc बाहर निकलकर नर्व को दबा दिया है, कमर से लेकर पैर तक बहुत ज़्यादा पेन होता है, डॉक्टर ने फाइनल ऑपरेशन कहा है, क्या करूं जिससे ऑपरेशन ना कराना पड़े, प्लीज़ बताएं। तो प्रमोद जी, जो मैंने माया कुमारी जी को प्रिकॉशंस बताए हैं, एज इट इज़ स्टार्ट करिए अभी से, और मसाज और सिकाई स्टार्ट करिए। medicine आपने, अगर आपको फाइनल ऑपरेशन बोला गया है तो मैं यही कहूँगी कि आप unani medicine ज़रूर ट्राई करके देखें, किसी डॉक्टर या Hakeem से आप चाहें तो consult करके ले सकते हैं। आपको medicine लेनी है, अपना प्रॉपर प्रिकॉशंस रखना है और massage और सिकाई। अगर आपको 15 डेज़ में रिलीफ मिलता है तो फिर आप, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको किसी और तरीके से या अपना ट्रीटमेंट कराने की ज़रूरत ना पड़े। बस आपने उन चीज़ों पे फोकस रखना है। बाकी अगर आपको कुछ और चीज़ समझ नहीं आ रही है, प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करिए, वहाँ मैं आपसे बात कर लूँगी। तो आप देख लें कि अभी आपने क्या करना है। मैं तो यही सलाह दूंगी कि आप आ, सबसे पहले दूसरे ऑप्शंस ज़रूर ट्राई करके देखें, ठीक है। उसके बाद ही आपको जो डिसीज़न लेना होगा वो ले सकते हैं, लेकिन पहले दूसरे ऑप्शंस ट्राई ज़रूर कर लें। भले ही आपको कितना भी भयानक दर्द हो रहा हो, बस थोड़ा सा हौसला करें और ये चीज़ें करके ज़रूर देखें, उसके बाद आप डिसाइड करें कि आपको क्या करना है। अगला सवाल राकेश एन कुमार जी का है, जिन्होंने पूछा है कि मुझे L five S one leg pain है, मतलब एल फाइव एस वन में disc bulge है और पैरों में दर्द आ रहा है, medicine प्रिकॉशंस ले रही हूँ, आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपको लेग पेन जाने में कितना टाइम लगा। तो देखिए, अगर आपने अभी तक दूसरी वीडियोस नहीं देखी तो आपको देख लेनी चाहिए। ये प्रॉब्लम अगर आप प्रिकॉशंस नहीं लेते हो तो आप चाहे कुछ भी ट्रीटमेंट ले रहे हो, प्रिकॉशंस के बिना ये ठीक नहीं होंगे, है ना। और प्रिकॉशंस लेना स्टार्ट करोगे तो आपको पैरों में जो दर्द आ रहा है वो मोस्टली चार से पाँच दिन लगते हैं मेरे हिसाब से कि वो आपको बंद हो जाए अगर आप सही तरीके से ले रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे पेशेंट हैं जो कमेंट करके भी बता सकते हैं कि हाँ उनको जो पैरों में दर्द था वो उनको कितने दिन में गया। तो टाइम इसमें फिक्स नहीं है। अगर आप प्रिकॉशंस ले रहे हो लेकिन आप एक प्रिकॉशंस छोड़ देते हो, आप सीढ़ी चढ़ रहे हो, आप या नीचे बैठ के कुछ कर रहे हो या फिर आप झुक के कर रहे हो, तो उनमें से अगर एक भी प्रिकॉशंस आप छोड़ रहे हो ना, तो फिर आपका जो पैर दर्द है वो कैसे जाएगा, वो नहीं जाएगा। आपको कंप्लीट प्रिकॉशंस लेना है medicine के साथ में, और massage और सिकाई या फिर आप फिजियोथेरेपी जो भी आपको बेहतर लगे वो कर सकते हैं। तो उससे आपको रिकवरी होगी, धीरे धीरे होगी और टाइम इसमें कोई फिक्स नहीं है। मैं आपको बता ही नहीं सकती कि मेरा पैर का दर्द कैसे गया, क्योंकि मेरे पैर के दर्द के अलावा मेरी एड़ियाँ सुन थी, मेरे पैरों में नीचे तक एड़ियों में इतना दर्द था, वो बहुत लंबे टाइम के बाद गया। लेकिन जो पैर में तो जो मोटी नर्व में प्रेशर आता है, जिसमें दर्द आता है, जिसमें हम जिसे बोलते हैं sciatica, वो मेरा स्टार्टिंग में ही चला गया था, मुझे नहीं पता चला उस दर्द का, क्योंकि बाकी दर्द और बाकी चीज़ें बहुत थी। मुझे टेल बोन से इतना पेन था कि वो वो बहुत सालों में गया है। तो एक चीज़ के बारे में मैं नहीं क्लियर हूँ कि मैं आपको बता दूँ कि कैसे गया, लेकिन हाँ और लोग बता देंगे कि उनको था तो उनको कितने कितने टाइम में गया और कब से था, ठीक है। तो अभी घबराने की या चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। किसी किसी को दो चार दिन ही लगते हैं कि दर्द चला जाता है, कमर का भी और पैर का भी, तो ऐसा है। बस अब अपना अपना प्रिकॉशंस जारी रखिए, medicine लीजिए टाइम पे, और कोई भी एक मिस्टेक नहीं करनी है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपने बाकी की और एक आधी छोड़ दी, वो ध्यान रखिएगा। ये सवाल बारूपल बारूपल हर्ष का है, जिन्होंने पूछा है कि दीदी मैं भी L four L five, मुझे भी L four L five है, आयुर्वेदिक दवा ले रही हूँ, बट कोई फ़र्क नहीं है क्योंकि आराम नहीं मिल पाता, जॉइंट फैमिली है तो और कोई सपोर्ट भी नहीं करता है हस्बैंड के अलावा, अब तो बहुत दिक्कत है हो रही है, समझ नहीं आ रहा है क्या करूँ, दिमाग काम नहीं कर रहा है, प्लीज़ बताएँ मुझे क्या करना चाहिए। तो देखिए, मैं आपको सबसे पहले ये कहूँगी कि जॉइंट फैमिली है और सपोर्ट नहीं है तो प्लीज़ आप भी उन्हें सपोर्ट मत करिए, ठीक है। आप खुद को सपोर्ट करिए। इस वक्त आपको अपने आप को सपोर्ट करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। आपकी अगर फैमिली ये नहीं समझ पा रही है कि ये तकलीफ़ आपको हमेशा हमेशा के लिए बिस्तर पे भी लटा सकती है, है ना, तो ऐसा क्यों करना है, क्यों रहना है, क्यों करके देना है, नहीं करना है, सिर्फ अपने लिए करिए। आप कुछ लोगों को ये चीज़ अजीब भी लगेगी, लेकिन मैं जानती हूँ कि जिस वक्त मैं बिस्तर पे पड़ी थी और मैं रो रही थी तो मुझे कोई सुना समझाने वाला या मेरा दुख बांटने वाला नहीं था, क्योंकि उनके अपने काम थे, उनकी अपनी जिम्मेदारियां थी, वो अपने काम में लगे थे। कौन बैठ के सुनता मेरी हर घड़ी कि मैं तकलीफ में हूँ, मैं दर्द में हूँ, मैं दर्द में हूँ, मैं दर्द में हूँ, है ना। तो जब तक आप अपने बारे में खुद से नहीं सोचेंगे, आपके बारे में कोई कुछ नहीं सोचने वाला है। अभी अपने आप को प्रिकॉशंस को लेकर चलिए, अपने हस्बैंड को समझाइए, वो नहीं समझते हैं डॉक्टर से बात करवाइए, और medicine आप कोई भी लें, जो प्रिकॉशंस मैंने बताए एज it is follow करिए, कुछ भी उसमें झोल माल झाल नहीं करना है। और massage और सिकाई वो स्टार्ट करिए। आपको आपके हस्बैंड आपको जो हेल्प कर पाएंगे वो कोई और नहीं कर पाएगा। सुबह शाम की massage भी अगर मिलती है तो वो ले लीजिए, बाकी सिकाई तीन टाइम ज़रूर करें, ठीक है। आपको उसी से आराम आते चले जाएगा। अगर आपने न्यूरोसर्जन को नहीं दिखाया तो वो आप ज़रूर करके देख लें पहले, और medicine से अगर आपको रिलीफ नहीं आ रहा है तो medicine चेंज भी करके देखें, ठीक है। एक ही ऑप्शन पे स्टिक ना रहें, दूसरी और वो भी लें, लेकिन प्रिकॉशंस आपके लिए और रेस्ट आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जो कि आपको अपने लिए अरेंज करना ही पड़ेगा। मैं तो यही सलाह दे सकती हूँ, बाकी आप देखिए कि आपको क्या बेहतर लगता है और आप डिसीजन आपको लेना है, ठीक है जी।
आइए आपके साथ बेबी मोहसिन खान जो हैं उनका एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ और उनके सवाल भी लूँगी, जहाँ पे वो बता रही हैं कि मुझे दो मंथ की medicine से 50 परसेंट आराम आ गया था और इनको प्रॉब्लम भी इतनी पुरानी थी, आठ साल से ये तकलीफ़ में थी और दो मंथ की medicine ली इन्होंने 50 परसेंट इनके, इनको रिलीफ आया और वो आया भी पहली बार, आठ सालों में पहली बार। लेकिन दो तीन दिन की लापरवाही इन्होंने की, घुटनों की एक्सरसाइज कर ली, कमर की एक्सरसाइज कर ली और देखिए जब हम, मैंने भी किया है है ना, तो इसमें कोई अजीब बात नहीं है कि हम सबको जल्दी होती है कि हम जल्द से जल्द ठीक होके एकदम नॉर्मल लाइफ में आए, लेकिन कोई कोई चीज़ ऐसी होती है हमारे लिए अच्छी नहीं होती। अब घुटनों की एक्सरसाइज में अगर आपने झुक लिया होगा या कमर की एक्सरसाइज में कुछ एक्स्ट्रा आपने ऐसा कर लिया है जिसकी वजह से आपको तकलीफ बढ़ी है, तो उसकी वजह से ये देखो क्या लिख रहे हैं कि पहले मेरे पैरों में झंझनाहट, जलन बहुत होती थी, medicine और परहेज से ठीक हो गया था। देखिए दर्द और जलन दोनों ही ठीक हो गई थी, झंझनाहट है ना, सिर्फ दर्द था कमर में, पैरों में भी दर्द कम हो गया था। दी आप सही कहती हो, एक लापरवाही दर्द बढ़ा सकती है। और आगे लिख रहे हैं कि ये प्रॉब्लम मुझे आठ साल से है, पहली बार आराम आया था और वही मैंने ख़राब कर लिया, अब मैं क्या करूं। तो कुछ नहीं, आपको रेस्ट करना है, massage सिकाई करनी है और अपनी प्रिकॉशंस और medicine कंटिन्यू करिए। आपको भले ही एक हफ्ता लगे या पंद्रह दिन लगे, लेकिन आपको रिलीफ आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा बहुत सारे पेशेंट्स के साथ पहले भी हुआ है और मैंने पहले भी शेयर किया है कि अगर कोई भूल चूक हो जाती है तो दर्द एकदम बहुत तेज़ बढ़ता है, लेकिन घबराना नहीं है, अपने आप को कंट्रोल करिए। थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ही, जहाँ पे सूजन आई है, दर्द में दर्द हुआ है जिसकी वजह से, तो उसे थोड़ा सा ठीक होने में टाइम दीजिए। बाकी आप कह रहे हो कि मुझे बहुत प्रॉब्लम है, cervical का तो ऑपरेट भी हो चुका है, गर्दन, हाथों में सब में दर्द, झंझनाहट और पूरी बॉडी में दर्द है। लेट लेटी लेटते ही सुइयां चुभने लग जाती हैं। medicine से सब में फ़ायदा हुआ था। अल्लाह पाक मुझे जल्द शिफा दे, आमीन आमीन। बिल्कुल मैं भी यही दुआ करती हूँ कि सब जल्द से जल्द बेहतर हूँ। तो घबराना नहीं है, अगर आपको रिलीफ आया था तो ऐसा होता है कि हमारी किसी गलती से अगर दर्द बढ़ा है ना तो टाइम लगेगा, लेकिन आपने massage सिकाई बिल्कुल कंटिन्यू रखिए और अपने precautions as it is follow करिए, medicine कंटिन्यू करिए जो भी आप ले रहे हो, तो आपको थोड़ा टाइम दीजिए, वो फिर से उस जगह पे आ जाएगा जहाँ पहले था, ठीक है। घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो यही कहूँगी। और बाकी आप लोगों में से जो भी जिस जिसकी कंडीशन में बेहतरी अच्छी आपको लग रहा है कि हुई है, वो ज़रूर अपना एक्सपीरियंस शेयर करें और दूसरों को भी गाइड करें, करने में मदद करें, ताकि लोगों को ना ऐसा लगता है कि सिर्फ मैं ही मैं बता रही हूँ, पर जो लोग ठीक हुए हैं ना, अगर वो भी आके अपना एक्सपीरियंस शेयर। बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। जो लोग नए जुड़े हैं वो प्लीज़ वीडियोस फॉलो करें और देखें और करके देखें, ठीक है। और जो लोग बहुत वक्त से इस तकलीफ़ में हैं जिन लोगों को प्रॉब्लम बहुत पुरानी है तो वो अपने ऑप्शंस ज़रूर ट्राई करके देखें, हौसला बना के रखें, हिम्मत रखें, क्योंकि दूसरे लोगों का एक्सपीरियंस भी आपको हेल्प इसीलिए इसी तरीके से करेगा कि आपके अंदर पॉजिटिविटी कम से कम ज़रूर आ जाएगी और आप उस चीज़ पे अमल भी करके देखेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।